Hello students, welcome to my youtubechannel shzclasses। तो आज इस वीडियो में हम जो class12th की यूनिट है 8 D and F block elements, उसका क्वेश्चन 7 देखेंगे। इससे पहले हम इसके 6 क्वेश्चन 1 बाय 1 डिस्कस कर चुके हैं। आप चाहें तो चैनल पे जाके देख सकते हैं, प्लेलिस्ट बनी हुई है D and F block elements के नाम से। तो इस क्वेश्चन में हमसे क्या पूछा गया है, what is lanthanide contraction, कि जो लैंथेनॉइड्स में कॉन्ट्रैक्शन होता है वो कैसे होता है, what are the consequences of lanthanide contraction, और इसके कॉन्ट्रैक्शन होने के कॉन्सिक्वेंसेज क्या क्या हैं। तो देखो, सबसे पहले आपको ये समझ आना चाहिए कि जो lanthenide contraction क्या होता है। जैसे ही हम लैंथेनाइड सीरीज में मूव करते हैं, लैंथेनाइड देखो, लैंथेनाइड होते हैं 57 टू 71, ठीक है। जैसे ही हम इस सीरीज में मूव करते हैं तो ये कैसे चलेगा, जैसे यहाँ पे 57 है, 58, 59, 60, 61, 62, ठीक है। मान लिया हमने ये लिया है, यहाँ से अपने जो लैंथेनम है वो स्टार्ट होते हैं। तो जब हम इस सीरीज में मूव करेंगे ना ऐसे, तो अपना एटॉमिक नंबर हो रहा है, क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। अपना एटॉमिक नंबर में क्या हुआ, इंक्रीज हुआ है। जैसे हम यहाँ पे इसके नाम लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे, सेलेना, फ्रेडी एंड पमेला, सैम की यूरोपियन गड्डी में तबीयत ढीली हो गई। आप चाहें तो ये जो इनको याद रखने का मेथड है वो जाके देख सकते हैं, प्लेलिस्ट में दिया गया है। तो इसका जो कॉन्फ़िगरेशन हम लिखते हैं तो वो क्या आता है, four F one, five D one, six S two. इसका लिखते हैं तो four F three, six S two, इसका four F four, six S two, इसका four F five, six S two, इसका four F six, six S two. तो देखो यहाँ से हमें क्या पता चला कि जब भी हम इस सीरीज में मूव करते हैं तो यहाँ से जब जब एटॉमिक नंबर में इंक्रीज हुआ है वैसे वैसे इसमें इलेक्ट्रॉन का एडिशन हुआ है। जैसे यहाँ पे देखो कितने इलेक्ट्रॉन थे, two one, two one, three four, four थे, यहाँ पे थ्री टू फाइव है, यहाँ पे सिक्स है, यहाँ पे सेवन है, यहाँ पे एट है, ठीक है। सिंपली क्या देखा हमने, एडिशन ऑफ इलेक्ट्रॉन हुआ है। लेकिन इसके साथ साथ ही इलेक्ट्रॉन के एडिशन के साथ साथ वहाँ पे प्रोटॉन का भी तो एडिशन हुआ होगा, क्योंकि जब जितना नेगेटिव चार्ज, कोई भी स्पीसीज तभी स्टेबल होती है जब नेगेटिव चार्ज और जो पॉजिटिव चार्ज होता है वो बैलेंस्ड हो, मतलब जितना नेगेटिव हो उतना ही पॉजिटिव हो। तो जैसे यहाँ पे इलेक्ट्रॉन का एडिशन हुआ है तो वहाँ क्या होगा, प्रोटॉन का भी एडिशन साथ में होगा। लेकिन, लेकिन देखो जो ये इलेक्ट्रॉन का एडिशन हो रहा है, यहाँ पे एफ थ्री है, यहाँ पे एफ फोर है, मतलब एक सेम सबशेल एफ सबशेल में हुआ है इलेक्ट्रॉन का एडिशन। तो एक तो पहले से ही मान लिया ये अपनी एफ सबशेल है, इसमें पहले से ही 3 इलेक्ट्रॉन है और नेक्स्ट वाले इलेक्ट्रॉन को आना है, तो ये भी नेगेटिव चार्ज, ये भी नेगेटिव चार्ज, तो ये क्या करेगा, आपस में रिपेल करेगा। तो जो एडिशन ऑफ इलेक्ट्रॉन है वो डिफिकल्ट होगा बजाय कि एडिशन ऑफ प्रोटॉन के। Addition of electron is difficult comparison compare to addition of proton, कि इलेक्ट्रॉन का एडिशन डिफिकल्ट होगा। क्यों डिफिकल्ट होगा? क्योंकि एक सेम ही सेल में एडिशन होना है और जब पहले से ही वहाँ पे इलेक्ट्रॉन है तो नेगेटिव नेगेटिव आपस में क्या करेगा, रिपेल करेगा, ठीक है। तो पॉजिटिव का एडिशन अच्छे से हो रहा है तो वहाँ पे क्या होगा, टोटल पॉजिटिव चार्ज होगा, वो इफेक्टिव पॉजिटिव चार्ज होगा, वो करेगा increase. Effective positive charge nucleus पे इंक्रीज होने की वजह से ये क्या करेगा, जो इसकी शेल है इनको अपनी साइड को में खींचेगा। इनकी साइड में खींचने की वजह से जैसे हम ऐसे इस सीरीज में मूव करते हैं तो जो इनके लैंथेनम, लैंथेनॉइड्स हैं इनके साइज में एक डिक्रीज आता है। इस डिक्रीज को ही हम क्या बोलते हैं, lanthanide contraction. Contraction का मतलब ही क्या है, सिकुड़ना। सिकुड़ना मतलब कोई भी चीज़ सिकुड़ के छोटी हो गई हो। ऐसे यहाँ पे है कि जब जैसे हम 58 टू 59, 59 टू 60 जाते हैं, एटॉमिक नंबर इंक्रीज होता है तो वहाँ पे पॉजिटिव चार्ज है वो इंक्रीज हो जाता है। इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज इंक्रीज होने की वजह से वो क्या करता है, आउटर मोस्ट शेल को अपनी साइड खींच लेता है, जिसकी वजह से क्या हो जाता है, उसका साइज डिक्रीज हो जाता है, जिसको हम क्या बोलते हैं, lanthanide contraction बोलते हैं। अब आप इसकी डेफिनेशन लिखिएगा यहाँ से। On moving lanthanide series, series atomic number increases by 1, increases by 1 with increase in atomic number, increase in atomic number, the number of protons and electrons also increase. The number of protons and electrons, addition of electron हुआ है, also increase by 1. तो जैसे एटॉमिक नंबर इंक्रीज होगा वैसे देख सकते हैं आप यहाँ पे इलेक्ट्रॉन भी इंक्रीज है। जैसे इलेक्ट्रॉन का एडिशन हुआ तो वहाँ पे प्रोटॉन भी एडिशन होगा, क्योंकि पॉजिटिव ने-, नेगेटिव इक्वल होगा तभी जो अपनी स्पीसीज होगी वो स्टेबल होगी। यहाँ से हमने क्या देखा था, but addition of proton, proton is more pronounced, मतलब इजीली होगा, अच्छे से होगा, प्रोनाउंस्ड देन इलेक्ट्रॉन। इलेक्ट्रॉन के बजाय प्रोटॉन का एडिशन अच्छे से होगा, क्यों? Due to repulsion between electrons. जो रिपल्शन होगा इलेक्ट्रॉन्स का किसमें, is in four F between the electrons. जो रिपल्शन होगा इलेक्ट्रॉन्स का, क्यों? क्योंकि the electrons are, electrons are added in same four F subshell, कि जो इलेक्ट्रॉन का एडिशन हो रहा है वो कहाँ पे हो रहा है, सेम फोर एफ सबशेल में हो रहा है, तो इसकी वजह से वहाँ पे क्या होती है, इलेक्ट्रॉन्स की रिपल्शन होती है। और वैसे भी क्या है देखो, ज-, जो अपना ये है होता है, जैसे एस होता है, पी होता है, डी होता है, एफ होता है, तो हमें क्या होता पता होता है कि जो एस का शील्डिंग इफेक्ट होता है वो सबसे ज़्यादा, फिर पी का, उसके बाद डी का। शील्डिंग इफेक्ट क्या होता है कि किसी भी चीज़ को पेनिट्रेट करने की पावर कितनी है। तो अब एफ ऑर्बिटल है तो वो क्या करेगा, उसमें से जो इसकी पेनिट्रेटिंग पावर होती है वो कम होती है, कम होती है तो मतलब जो पॉजिटिव चार्ज इसको अपनी साइड खींचेगा, ये इसको बाहर तो निकाल नहीं सकता, तो मजबूरन इसको इसके पास आना पड़ेगा। तो यहाँ से हम क्या बोलेंगे, nuclear charge increases, charge increases which attract the outermost shell and there is steady decrease in size of lanthanoids, in size of lanthanides. यहाँ पे क्या होता है, lanthanides के साइड में डिक्रीज होता है, this is called lanthanide contraction. Simple, hope आपको ये टॉपिक समझ आया होगा जो मैंने समझाने की कोशिश की है। तो क्या था इसमें कि जैसे जैसे एटॉमिक नंबर बढ़ेगा वैसे वैसे क्या होगा, एडिशन ऑफ इलेक्ट्रॉन होगा। एडिशन ऑफ इलेक्ट्रॉन हुआ है तो वहाँ पे एडिशन ऑफ प्रोटॉन भी होगा, लेकिन जो एडिशन ऑफ इलेक्ट्रॉन है वो सेम सबसेल में होने की वजह से, जैसे वहाँ पे पहले भी इलेक्ट्रॉन है वैसे और इलेक्ट्रॉन आएगा तो उसका एडिशन होगा वो डिफिकल्ट होगा। डिफिकल्ट क्यों होगा, क्योंकि वहाँ पे होगी रिपल्शन, और प्रोटॉन का एडिशन होने से इस पर पॉजिटिव न्यूक्लियर चार्ज बढ़ जाएगा, बढ़ जाएगा तो ये इसको अपनी साइड खींचेगा, अपनी साइड खींचेगा तो जो इसका साइज है वो डिक्रीज हो जाएगा। इसी को हम क्या बोलते हैं, lanthanide contraction बोलते हैं। अब नेक्स्ट क्या है, कॉन्सिक्वेंसेज ऑफ lanthanide contraction. अब हम देखेंगे इसके कॉन्सिक्वेंसेज। तो जो इसका फर्स्ट कॉन्सिक्वेंसेज होता है उसमें क्या होता है कि जो इनके साइज होते हैं, एटॉमिक साइज होते हैं, जैसे हम three D, four D, five, three D and second and third series की बात करते हैं, तो जो मान लिया कि पहले वाले जो एलिमेंट है उसके नीचे वाले जो एलिमेंट हैं उनमें जो साइज होता है ना वो क्या होता है, अप्रोक्स सेम हो जाता है। क्यों? क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट होके क्या हो जाता है, उसमें lanthanide contraction हो सकता है। तो यहाँ से हम क्या बोलेंगे, atomic size of elements of second and third series, series present in same group are similar.
Are similar. हम इसका एग्जांपल देना चाहें तो क्या देंगे? जिरकोनियम, जिसकी जो रेडियस होती है 160 पिकोमीटर होती है, और होफमेनियम 159 पिकोमीटर होती है। ठीक है, उसके बाद क्या है कि जैसे लेंथेनाइड्स होते हैं ना, वो क्या हो जाते हैं, उनकी जो प्रॉपर्टी होती है वो सेम होती है, तो उनका जो सेपरेट करना वो क्या हो जाता है, difficult. Due to similarity in properties, in properties it is difficult to separate lanthanides. कि इनकी प्रॉपर्टी में सिमिलरिटी होने की वजह से लैंथेनाइड्स का सेपरेशन है वो भी क्या होता है, डिफ़िकल्ट होता है। तो होप आपको ये क्वेश्चन समझ आया होगा। कोई डाउट है तो आप कमेंट्स में पूछ सकते हैं। यहाँ पे अपना क्वेश्चन सेवन कंप्लीट होता है। नेक्स्ट वीडियो में हम मिलेंगे क्वेश्चन एट के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। Thanks for watching my video.